आपका स्वागत है आज हम बात करेंगे बस को चर्चा करेंगे चलिए पॉलीमर ऊसी की बात करेंगे पॉलीमर कि इसको चाहता है बहुलक और फीक है अप की चट्चा करनें चे पहले बात हो इस लिंग्न SKA जो लिंक है description box में दिया गया है वहाँ से आप नोर्स को डाउनलोड कर सकते हो चलिए हम देखते हैं topic और सबसे पहरा जो बाउलक है इस unit के अंदर हमने बाउलक क्लासिविकेशन के बारे में चर्चा कर ली थी पॉल बाउलक है या पॉलीमर जो है वो क्या होता है वो हमने देख लिया था पॉलीमर के से बनता है वो भी हमने देख लिया जो पॉलीमर के टाइप थे горla का उन्यिक चर्चा कर ली थी अधिशनल पॉलीमर केंदर हमने पेरन पॉलिमर के प्यक्सीं करने दाघसिक एक there a little bli छोटा सा इसके बार हमने पहले हैं छह लाससो में अगज के बदुब्रास्टीक कि कраст को अब किinsi क्या होती है क्या होती एंज हèg गौत ऊँटिक होती जिसके ऐसाल म кстати लिसritis बी नहीं होति लचीहली नहीं होती यह हम बोल सोटे है वो प्लास्टीक काम में लेना इक अनों होती, काम में लेते लेकिन फिर तोड़ी लडी बूड आती है या फिर, य French bringing यह भी हमें लेटा काई है कि अपने my डेली Li你知道, को राप टें उन प्लास्टिक के अंदर कुछ प्लास्टिक होते हैं कुछ प्लास्टिक ऐसी होते हैं बहुत जादा लची ही होती है मतलब यह नहीं बोल सकते कि रबबर है लेकिन वह फिर भी क्या है उस हार्ड से क्या है थोड़ी सॉप्ट है तो अलगलग टाइप की कुछ प्लास्टिक हम बात करेंगे तो जब प्लास्टिक है जो क्या हो जिसके अंदर कुछ आसुद्धी पाई जाती है उस आसुद्धी को हटाने के लिए या प्लास्टिक को मुलायम बनाने के लिए उसमें के अंदर क्या मिला जाता है प्लास्टिक साइजर मिला जाता है उसके अंदर क्या मिला जाता है जब यह प्लास्टिक में प्लास्टिक साइजर मिला दे जाएगा तो वह प्लास्टिक क्या हो जाएगी वह प्लास्टिक लचीली हो जाएगी मुलायम हो जाएगी ठीक है इसी बेसिस क्या अधार परें या PC के अकोर्डिंग प्लास्टिक को थ्रीटायप में डिवाइडिं here बहला होता है है हराम फ्लाश्टिक है दूसरा है thermositting और तीसरा है और वह सकते हैं कि प्येम्स कर आए यह तीन हो गए यह 3 टाप्रिक्स ए जो इसका हिं गर इमने पहले चक्रचा कर दो प्रम एक क्स अइंग क्या होता है थेटिंग क्या होता और उसके तेंप्लास्ट्र करेंगे डिज्ञ करेंगे तो यह inप्रेच environmental को उसकोन नई से ऎसको नई शेप देऊ सकते हैं जैसे कि हमारा थो कि पर पीità लिक हो गया से में बात की freakin क्ञोंट सिंटिंग तो ध्नकramer सिंग होती है उसके लिए कि प्रास्टीक प्लास्टिक को टेमपरेचर दिया जाता है तापमान में यह लुआ घुल जाता है कि उतनी ही जादा कठ़ों होती जाती जितना हम टेमपरेचर बढांगे कि उसकी hardness उतनी अध बढ़ जाएगी तो हम बोल सकते हैं जितना इसको घ्रम करींगे वह उतनी हाड हो गी तो उसके लिए हमने बात कि அ कि तो मैं कहले की यह कि यह उतना है यहाड हो जाएगा त्यट हमने बात्य-दि करिंगि इलाष्ट परकिर gibt बन वर प्लास्टिक के सर्चा हो गई थी टाइप के प्लास्टिक के अंदर फ्रम प्लास्टिक, thermoseating and Bed Elastomer हमने देख लिया错व ह concre pressures हो गए तो यहां का प्लास्टिक हो इतना ही है इसे ज़्यादा पढ़ने के लिए हम पिछली क्लासों के अंदर इन थ्राइप तो रबबर भी क्या होता है तो रबबर को हम देखे तो यह भी क्या है तू टाइब का पहला हम बात करें नेचूरल रबबर सेकीड हम बात करेंगे तो यह क्या होगा आठिफिशल रबबर तो देखे नेचूरल रबबर होता है वो किसका बना होता है आईसोप्रीन का एक्जाम्पल में बात करें तो आईसोप्रीन का बना होता है आईसोप्रीन का बना होता है या इसको हम बोल सकते हैं तो जो नेचूरल रबबर है वो किसका बना होता है जाती है तो सबसे फ़ले आइसोप्रीन की हम बात कर लें तो इसका फॉर्मूला होता है CH2 double pond CH CH double pond CH2 और इसको अगर आइसोप्रीन में convert करेंगे तो यहां से निकल जाएगा यह hydrogen carbon से hydrogen बाहर तो यह क्या बन गई 2 methyl 1,2,3,4 तो 1,2 methyl 1 और 3 क्या है 2 methyl 1,3 diene 2 methyl 1,3 diene बन गया तो इसको हम क्या बोलेंगे यह क्या है आइसोप्रीन के इस टेक्चर है यह क्या है आइसोप्रीन की इस टेक्चर है 2 methyl 1,3 sorry butadiene butadiene क्योंकि यह butane की इस टेक्चर है 4 carbon है तो इसको polymer में convert किया गया तो यह किस में convert हो गई यह convert होई CH2 single bond double bond CH CH2 यह किस में convert हो गई आइसोप्रीन पोली आइसोप्रीन में convert हो गई पोली आइसोप्रीन में convert हो गई जो यह reaction है वो क्या कर लाएगी पॉली मेराइजेशन क्या कर लाएगी ठीक है यह reaction क्या कर लाएगी पॉली मेराइजेशन तो आइसोप्रीन आइसोप्रीन क्या होता है 2 methyl 1 3 butadiene को हमने काम में लिया और जब इसकी अब यह पॉली आइसोप्रीन में convert हो गई ठीक है अब यह पॉली आइसोप्रीन तो बन गया नेचुरल अब नेचुरल रबल के अंदर क्या पाई जाती कुछ इसके काम में नहीं ले सकते तो उसको प्यूर करने के लिए हम क्या करेंगे उसके अंदर सलफर की करवाएंगे supposed to करवाएंगे ऐस से पहले हम बात करेंगे इसके polymorbun तो वोन THRY मतलब जम फ्रेट और स्टार करते हैं आइस्वेर है उसका-चारबन नंबर ≥ वर खिर्टो नंबर ≥ नंबर ≥ दोनों क्या डिया करेंगे बोंडिंग बनाएंगे तो जैसे ही हम बात करें यहां पर आइसो फ्रीम की तो CH2 C double pond CH CH2 इजर तो भी बड़ा हो जाएगा CH2 यहां carbon double pond carbon तो यहां से क्या जुड़ेगा आइसो पोजिसर पे CH3 यहां CH2 और यह क्या हो जाएगा hydrogen फिर से यहां पर CH2 C double pond CH CH2 और यहां CH3 तो यह क्या है carbon number यहां से number 1,2,3,4 यह क्या है carbon number 1, तो carbon number 4 और carbon number 1 ऑन बनों क्या कर रहे है बन्डिogg anti carbon dear carbon अब बात करें कि अदर कुछ आजद्धी आगे तुसका अब बात करूंगे वाटिनी करत करेंगे को यह प्रचाद और है वह क्या हो जाएगा कम खरचिला हो जाएगा मतलब वो कम घिसेगा आगे मात करें राजसाइनिक अभी के हिए से क्या होगा एपरबाबिर यहां हम बोजड़ें राजसाइनिक जो अभी करी होंगी उनका उस पर कोई परबाव नहीं प्रेगा यहां हम में हो जाएगा तो व्यक्षास का ना पाड़ेगए ऑथ कि Black- cheesy reaction करने के लिए उसके अदर क्या ना पहँ को आपि की रियक्शन करवाएंगे तो सलफर क्या कर लेगा उसकी असुद्धी को बहारे निकाल देगा तो देखिए CH2 double bond CH CH CH2 यह reaction है यह क्या है CH3 जब इसकी रियक्शन सलफर से करवाएंगे तो यहा तो bonding क्या बनेगी CH2 C CH3 यहा है तो सलफर यहां जोड़ जाएगा फर्स्ट पोजिशन वे अगर सेगिंड पोजिशन की बात करें तो CH2 C CH3 CH2 और S यहां जोड़ जाएगा यहां क्या जाएगा है तो हम बात करें 1234 कार्बिक वेलेंस यहां भी कंप्रीट है तो यहां जब यह सलफर एड हो जाएगा तो सलफर के साथ जो आशुद्य वह बाहर निकल जाएगी और हमें क्या बन जाएगा नेचुरल रब्बर है वो क सब्सक्राइबर करने अजऑबर की अ कि फीशय कौका ए ए वद Кरिक एपने बात कर लिए वना लेंगे नेचुन रबर बना लेंगे तो उसके बाद हम आडिफीशर लब अपनाये तो यह पननता है फैक्ट्रियपनता है इंडर्श्ड्री दों बात करेंगे इसके बाकिल के Bayouna बात करेंगे बासके लिए कौन कौन Чा है इसके लिए कौन थि एक अगलों नाइट्राइल दूई कौने, पौनग थिए नले सीट्य अगि एक्रिलो निटरयल सब प्लस मुझ या इसको मढ़ें भोल सकते हैं एक्रिलो नाइट्रयल या जो सबलें सुरी सडारिक लोलेंगे इसको एक्रिशन नाइटरिक भी बोलेंगे लेको अ कि युद 246 00 Saturn गोलेंगे तो दोनों क्या है मोनोमरी काईया है कि अब देखिये जब इस्टाइरीन और विवुना एस को दब जोड़ा गया इस्टाइरीन और विवुन और जो यह है 1-3-butadiene 1-3-butadiene और इस्टारिंग को जोड़ा गया तो यह कौन सी रेक्षिन मनाएगा यह जुड़ेगी CH2 CH double bond CH single bond CH2 CH2 CH नीचे क्या जाएगा C6 H5 यह क्या है N molecule है और इसको का जाता है Buna S Buna S क्या है एक संसिलेशी तरफबर है और इस्टारिन को जब एड़ करवाया गया तो CH2 double bond दो था दोनों वो दोनों क्या करेंगे पासवाले carbon बेशिप्ट करेंगे अपने bond को और double bond यहां shift हो जाएगा ठीक है double bond यहां shift होते ही हम बहुत सकते ही यह क्या बन जाएंगी N molecule की यह N monomer इकाईयों का यह क्या पॉलीमर बन जाएगा ठीक है N monomer इकाईयों का क्या बन रहा है N polymer बन गया हमने यह यह क्या लिए N N Ekyli जब यह पॉलीमर बन जाएगा पॉलीमर बन जाएगा तो यहां तक हमने नेचुरल रब्बर और राटीपिशर रब्बर की बात कर ली अब हम बात करेंगे एक जामपल ओफ जो हमारे एडिशनल पॉलीमर उनके एक जामपास की एडिशनल पॉलीमर की एक जामपल दिये गए हैं यूनिट के अंदर वो ही हम चर्चा करेंगे एडिशनल पॉलीमर की हम चर्चा कर रहे हैं एडिशनल पॉलीमर की हम चर्चा करेंगे तो सबसे पहले हम बात करें इसके अंदर additional polymer क्या होता है या थो हमने पहले देख रखा है पिछली ग्लास को के अंदर कि additional polymer का मतलब होगा कि यहां पर क्या होगा Monomericai यां जूटती जाएंगी या Monomericai का AID होगा Monomericai का AID होगा 2 Monomericai, 3 Monomericai या 1000 Monomericai या क्या होगी आगे से आगे जूटती जाएगी और एक बड़ी स्रंकला का निर्मान कर लेगी उस बड़ी स्रंकलाया व्रद अनु को ही हम क्या कहेंगे Polymer कहेंगे देखिए additional polymer की हम बात करें तो इसमें जो Monomericai होगी वह एक ही type के होगी वन टाइप की Monomericai या बार बार जोड़ेगी और Polymer का निर्मान कर लेगी वन टाइप की Monomericai या आगी से आगी जूटती जाएगी Polymer का निर्मान करेगी इसे हम क्या कहते है additional polymer कहते है आगी दूसर आइप देखेंगे कि दो परकार के Monomericai या क्या करेगी पॉलिवार्स का निर्मान करेगी तो उसको आगे देखेंगे पले आज देखते है additional polymer additional polymer के अंदर फर्स्ट जो टोपिक है उसका नाम है PVC इसको बोला दाता है पॉली विनायल क्लोराइड पॉली विनायल क्लोराइड इसका फॉर्मुला होता है CH2 डबल बॉंड CHCl पॉली मराइजेशन रियक्षन करवाएंगी तो यह किस अंदर हो जाएगी CH2 सिंगल बॉंड CH और CL में करते न मोली कूल और यह बॉन्डिनग हमने निकाली बाहार तो यह क्या है विनायल क्लोराइड का क्या है पॉलि मोनोमर है और विनायल क्लोराइड का मोनोमर जो है पॉलिमर में कर्मर्ट हो जाए तो होते ही क्या बन जाएगा पॉलि विनायल क्लोराइड पॉली विनैल क्लोराइड वन्मत करेद के । देखिए यहां पर विनैल क्लोराइड के कितने मौल्यकुल दिये हैं in लिए है लिए तॉय किसमें गलगाड हो जाएगी होदि एलैंगत यहां यहां और यहां पर क्या है निर्मान कर लेगी फिर हम बात करें इसके यूज की, PVC का यूज कहां किया जाता है, इसके यूज की हम बात करें, तो इसका यूज किया जाता है, सबसे पहले हम बात करें, PVC के क्या बनते हैं, पाइप बनते हैं, दूसरा हम बात करें, जो प्लास्टिक बोतल होती है, उनके डखन भी इस PVC के बनते हैं, फिर हम बा और गरेयलूसामा जो गर्मे काम आता है कई सामानिसा जो फलास्टिकां बना होता है और हमारी गर्में काम में लेते हैं इसके अलावा और भी कई एक्जाम्पल हैं जो हम क्या करते हैं आप ईसका यूज करते हैं पीजिक का I hope PVC समझ में आ गया तो PVC को बलता है polyvinyl chloride polyvinyl chloride का हम लेंगे monomer vinyl chloride और इस vinyl chloride की जो CH2 double point CHCl इसको तब polymerization करवाया गया तो यह किसमें करवाट हो गई CH2 single point CHCl में convert हो गई तो polyvinyl chloride समझ में आ गया होगा फिर आगे हम बात करें इसके कि यह क्या होता है white color की होती है अगर इसके मतलब गुनों की बात करें तो यह white color का होता है या फिर हम बात करें कि जो PVC है जो PVC है वो और कहा कहा काम में ले जाती है तो plastic की हम बात करें तो यह फ्रीज में फ्रीज में भी इसका उप्योग किया जाता है फ्रीज़ें भी पिवो पियाता है पीड फीड हॉपा bisher तो यह क्या उन्ज श्कुट जाती है या फिले पाउडर फोर में तो आएगी क्ला भींगी चन्पे क्या होते हैं करें फिर प फिर है यह प्रिश का में चल्व करते हैं और वही यह ज्यू एम बात करें टाइरे एंदर को जाएगा आर्ट हो जो खार थी impeachment होता है प्लास्टिक बार्ने वाली में हैद कि प्रोक्ष्व करते हैं फिर यह में तक अब सम tips को आगया होगा next exam के बाद कि पीविसी के बाद जो सेकेट एक्जामपल है उसको हम बोलते हैं कि टैफलोन का दो फॉर्मॉला होता है वो होता है सी एप टू डबल पॉंड पॉंड सी एप टू कि वही एन मोलिकुल होंगे और जब यह दियेक्शन करेगी पॉलिमेराइजेशन करेगी जब यह भी क्या गरेगा पॉलिमराइजेशन तो दिषी-एप 2 सिंगल बॉन्द दिःक में कन्वट हो जाएगा और जोक्ति के पॉलिट्हागी तैफलोन बना लेगा डिकुल से क्या भॉण्ध या मैं से क्या बना क्या पॉलिट्हाटन बन गया जै कि पोली कि उते लो्य मोस्त करता है फ्लोरा श्टाय और इसको एंच तो यह बात करें इसका यूज कि इसका यूज यह जाता है बढ़तनों के हथ्ट्य बनाने मिं आत दो नो संग Member जो क्या करते हैं जितनी एजा हीट दो गरम नहीं होते हैं हमारा हात नहीं जलता जो बढ़ते नमरा सुझी में काम में लेते हैं उनका या वहां पर इसका यूज किया जाता है यह फिर हम बोच सकते हैं कि जो लाइट फिटिंग जो प्करण है विदूत्य उपकरण है उसको सकते हैं इस लिखते हैं है बीजली का सामान मिला इसको यूज करते हैं तो टैफलोन की इसको एक। क्या खाएंगे सी इप फोर भी बोल सकते हैं सीटोब यह क्या है सी डिबल पॉंड पॉंड सी एथीन और फ्लॉरी इतने है फोर तो इसको क्या प्लाइध था टेट्रा มगल विदेवीज से इसकुत यहां तक आपको तेसलों जो है पॉलीमर जो मोनोमरी काईयों से मिलकर बना है वो हम चरसा कर लिए अब आगे हम बात करेंगे थार्ड जो है थार्ड हम बात करेंगे पॉली प्रोपाइलीन इसको बलता है सोट में पी पी इसका फॉर्मुला होता है और देश्टियु पॉल्पॉल्ड सीएच कश थि यह भी क्या है एन्य मोलीकून लेंगे है क्या है इत्रोपाइल इस प्रोपाइली इस थातनी और है इस वीयर करेंगे इसका पॉप शुक्त जाओ जाएगाечение से क्या बनेगा वाली प्रोपाइलीण कि आ पहला है पूरी प्रोपाईलिन में सब्सक्राइब करें आगे इस पॉली प्रोपाईलीन का यूज कहां किया जाता है प्रैकि इसके यूज की हैनना कि आगकोmernाने में अ कि रसे बनाने में Travy किया जाता है यह यह घ्या जा है इस इस टाय। इस्टाइन, इस्टाइन का फॉर्मुला होता है CH2 double pond CH C6 H5 N molecule हम बात करेंगे, N molecule हम बात करेंगे तो यहां से हम बात करेंगे तो यह क्या बनेगा CH2 CHC6 H5 यह क्या बन गई polystyrene styrene से polystyrene में convert हो गई styrene से polystyrene में convert होगी तो हम बना लेगी, polystyrene में convert होगी जो monomeri काई है, styrene की वो क्या परेगी जुडेगी, polymerization के धुरू और polymerization के धुरू styrene जुडेगी तो क्या बना लेगी, polystyrene में convert हो जाएगी तो यह हमने देख लिए इस्टाइन या फॉर्थ एडिशनल पॉलिमर का जो एक्जाम्पल था अब हम बात करेंगे फिप्ट पॉलिमर नेक्स्ट एक्जाम्पल की नेक्स्ट जो एक्जाम्पल है उसको हम गोल देते हैं पॉलि एक्रिलो नाइट्राइल इसको सो फैप इए और पॉलि एक्रिलो नाइट्राइल होता है शीएच तूड मॉले क्यों लेंगे और यहां क्या हिसा करेगी तो इस। करनाट होगी CH2 single bond CH और CN में इसको कहा जाता है PAN PAN कहा जाता है polyacrylonitrile है मतलब यह हम बोल सकते हैं यह क्या है acrylonitrile है acrylonitrile से क्या बना polyacrylonitrile बन गया acrylonitrile से क्या बना polyacrylonitrile बन गया ठीक है तो monomeri काई हम बात करें तो acrylonitrile के जो monomeri काई है वो क्या करेंगी आगे से आगे बार बार जुड़ेगी तो क्या बना लेगी polyacrylonitrile बनेगी एक बड़े अनो का निर्मान कर लेगी एन molecule लिए है तो यह एन molecule polymer हमें क्राप्त हो जाएंगे यह हम बोल सकते एन अनो का क्या बना है polymer बना है तो यह polyacrylonitrile हुए इसके बाद हम नेक्स्ट बात करेंगी polythene polythene का formula होता है CH2 double bond CH2 यह हमने लिया है एन molecule वही क्या करवाएंगे polymerization करवाएंगे और जब polymerization करवाएंगे तो यह किस में convert हो जाएगा CH2 single bond CH2 में convert हो जाएगा यह क्या है एन molecule है polythene यह क्या है एटइन के जो monovirika यह है वो क्या ना लेगी polyethene लालेगी और इसके यूज की हम बात करें इसकी गुणों की बात करेंगे तो गुण की हम बात करेंगे कैसा है सफेद है जवलन सील में, जैसे इसको गरम करेंगे तो ये क्या होगी, ये भी सिकुडेगी, और यूज की हम बात करें, इसका यूज कहां किया जाएगा, खेड़े बनाने में, बैक्स बनाने में, जो पॉलिफिन की बैक्स होती है वो बनाने में, गरेरों सामान बनाने में इन सब में किसका यूज किया जाता है तो पोलिथीन जो है वो मोनोमरी काई है जो अगे से जुड़ कर क्या बना लेगी पॉलिथीन बना लेगी इसके बाद जो नेक्ष्ट जो है वो है हम बात करेंगे नियोप्रीन या फिर क्लोरोप्रीन तो यहां से इसको रफ करें इसको खालता है नियोप्रीन या इसको यह हम बोल सकते हैं क्लोरोप्रीन नियोप्रीन या क्लोरोप्रीन नियोप्रीन हो या क्लोरोप्रीन उसकी हम बात करेंगे तो क्लोरोप्रीन है नियोप्रीन तो उसके लिए हम बहुनुला लिखें CH2 double pond C CH double pond CH2 और यह क्या है? CL जुड़ा है CL जुड़ा है तो यह क्या है? Chloroprene यह क्या है? Chloroprene की structure है Chloroprene है तो इसको हम बहुत सकते वेशे तो यह क्या है? Normally जो natural rubber है वो है Natural rubber है Natural rubber है ठीक है? अब हम बात करें आगे कि इसको तो polymerization में convert करेंगे तो यह किसमें convert हो जाएगा? CH2 CL में convert हो जाएगा इसको बोलते हैं Neoprene अब हम बात करें Chloroprene है Neoprene से क्या बना? आइसो जो मतब पोली Neoprene मन गया और इसके यूज की हम बात करें तो जो तेल ले जाने वाले pipe होती है तेल लाने ले जाने वाले जो pipe होती है वहाँ इसका यूज किया जाता है जो हम बोल सकते हैं च्छ टू डबल बॉंड दोज गाई ने इस जगा गया इन दोनों ने क्या कर दिया अपने बॉंड को ट्रांस्फर किया और आगे वाले मैं इन यहां पर बात करेंगे जो पैले देख रख काया कि आगे बी क्या होंगे एसे ही क्लोरोप्रीन या नियोप्रीन की जो इस टेक्चर है वो जुड़ती जाएगी ठीक है I hope additional polymers की जो एक्जामपल है वो completely समझ में आ गए होंगे ठीक है यहां तक जो है additional polymers की एक्जामपल वो complete होए next class के अंदर हम पढ़ेंगे कुन कंसंदेश जो संगर्यन पॉलीमर है उनके एक्जामपल्स को तो उसके लिए हम पढ़ेंगे next class में वीडियो फसंद आए तो like and share जरूर करना चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करना ताकि आने वाली वीडियो का notification आपको मिलता रहे करको मिलता है